पोको के F5 device के लिए यहाँ पे चाइना में एक लेटेस्ट अपडेट हमें देखने को मिला है, जो कि आपको वर्जन देखने को मिलता है 2.0.6 और ये उसी का एक मोड जो कि Xiaomi EU की तरफ से प्रोवाइड किया गया है और मैं इसे यूज कर रहा हूँ वन डे से। यहाँ पे क्या कुछ देखने को मिलता है Performance वगैरह, क्योंकि आज के टाइम में गर्मी बहुत ज़्यादा है तो ऐसे मौसम में ये कैसा बिहेव करता है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, क्योंकि इस डिवाइस में अगर आप ऑफिशियल स्टॉक चाइना रोम डालते हो तो बहुत सारे इशूज़ देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे उसी के अगर आप यू डालते हो या इलीट वगैरह डालते हो तो काफ़ी सही काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन हाँ, एक्चुअली में Performance क्या निकल के आता है वो इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो Subscribe. यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैं डायनेमिक वॉलपेपर वगैरह यूज कर रखा हूँ, तो आप यूज कर सकते हो, मर्जी आपकी है। ये यू का रोम है तो यहाँ पे विजेट्स वगैरह तो आपको सेम वही देखने को मिलने वाले हैं, ग्लोबल टाइप के, जिसमें कोई भी मॉडिफाइड आपको देखने को नहीं मिलते डिटेल्स वगैरह। यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको है जो ब्लर देखने को मिलता है फोल्डर के अंदर, काफ़ी सही है। आइकन पैक में यहाँ पे डिफरेंट यूज कर रहा हूँ तो आपको इसलिए डिफरेंट आइकन यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे सेटिंग के अंदर कोई भी आपको लैग स्टर देखने को नहीं मिलता, काफ़ी सही काम करता है। अगर इस अपडेट वर्जन जो कि 2.0.6 है इसकी बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही आपको जो फोर मंथ का सिक्योरिटी पैच और बाकी वही सारे सिस्टम डिफॉल्ट चीज़ आपको देखने को मिलती है। और इनका अपडेट वगैरह भी आता है, लेकिन हाँ वही फुल पैकेज वाला अपडेट रहता है, तो आपको वही सारी चीज़ें करनी पड़ेगी जैसे कि आप नॉर्मल फर्स्ट टाइम रोम डालते हो। और बाकी यहाँ पे सिक्योरिटी पैच वगैरह आपका अपडेट होते रहता है सेफ्टी नेट से रिलेटेड, ताकि आपका सेफ्टी नेट फेल ना हो। सेटिंग की बात करें तो वही सेम हाइपर ओएस वाले सारे सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलता एक्स्ट्रा नए फीचर्स की अगर हम बात करें तो। तो ये सारी चीज़ें आपने पहले भी जो देख रखा है, यूज कर रखा है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है। जैसे कि हम यहाँ पे आते हैं पावर के ऊपर, तो ये वाला नया यूआई जो कि 2.1 में ही ऐड हुआ था, तो वो चीज़ यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है, इसमें कोई भी चेंज वगैरह नहीं है। सर्कल टू सर्च वगैरह है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बैटरी के अंदर स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स, जो कि ऑफिशियली तो ऐड नहीं है, बट हाँ इस EU की तरफ से आपको मिलता है। यहाँ पे हम बात करें डिस्प्ले की तो डार्क मोड वगैरह आपका काम करता है, ऑटो ब्राइटनेस भी आपका वर्किंग है। और यहाँ पे मैं डिफॉल्ट पे यूज़ कर रहा हूँ, फिर भी मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ है स्मूथनेस वगैरह के मामले में, तो आप यहाँ पे चाहो तो 120 या डिफॉल्ट भी यूज़ कर सकते हो। बाकी नोटिफिकेशन के एरिया के अंदर आपको देखने को मिल जाता है वही आइकन वगैरह के ऑप्शन है, यहाँ पे स्पीड मीटर वगैरह का है और यहाँ पे डिवाइस कंट्रोल वगैरह आदि चीज़ें आपको देखने को मिलती है। होम लॉन्चर ज़्यादा मॉडिफाइड नहीं है, सब कुछ वहीं पे काफ़ी हद तक सिमिलर रहता है। लेकिन यहाँ पे आप जैसे ही आते हो तो एक सर्कल टू सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसे आप यहाँ से ऑन या ऑफ कर सकते हो, तो ये चीज़ आपको एक्सेस करने का ऑप्शन मिल जाता है। पर्सनलाइज के अंदर जो AOD है वो आपका अनलॉक मिलता है, जो कि मैं ऐसे यूज नहीं करता, बट आप यूज करते हो तो अपने हिसाब से कर सकते हो। AOD यहाँ पे हमारा काम करता है अच्छे तरीके से, सारे हाइपर के डायनेमिक वाले जो फीचर्स वगैरह ना वो आपको मिल जाते हैं, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे और ये सही तरीके से काम करता है, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी यहाँ पे वही सारी सिमिलर से चीज़ें देखने को मिलती है। लेकिन हाँ कहीं कहीं पे मुझे लैग वगैरह फील हुआ है जब भी मैं नोटिफिकेशन को इस तरह से ड्रॉ करता हूँ, और यहाँ पे कई सारे जब नोटिफिकेशन रहते हैं और मैं इस तरह से एक्सपेंड करूँ ना, तो सम टाइम मुझे हल्का फुल्का जीटर देखने को मिला है। और ये चीज़ अभी भी आपको शायद मैं भी वीडियो में एक दो बार नोटिस हो गई होगी। तो फुल्ली अगर सुपर डुपर स्मूथ की बात करें तो वो तो चीज़ देखने को नहीं मिलती, हाँ लेकिन काफ़ी हद तक पहले से आपको इंप्रूव देखने को मिलता है। और रही बात यहाँ पे भाई Performance वगैरह क्या निकल के आता है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि गर्मी का टाइम है तो भाई फ़ोन बहुत ज़्यादा आज के टाइम में हीट हो रहे हैं, चाहे वो कोई सा भी आपका फ़ोन क्यों ना हो, रेडमी, Xiaomi, सैमसंग वगैरह सारी चीज़ें इस तरीके से बिहेव करती है। तो यहाँ पे स्टार्ट करें तो बाय डिफॉल्ट इतने सिस्टम के ऐप आपको देखने को मिलते हैं, बाकी आप नीड के हिसाब से डाल सकते हो। और ये जो कि ई वाई के बारे में मैंने आपको बताया था, चार्जिंग देख पाओगे 15 मिनट में जो 30 परसेंट चला जाता है तो चार्जिंग स्पीड काफ़ी सही है, लेकिन आपका फ़ोन वार्म होता है तो चार्जिंग स्लो होगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। और जब आप अपने फ़ोन का टेम्परेचर को मैनेज करोगे, कूल डाउन रखोगे कूलर के सामने या फिर एसी में प्ले करते हो, तो आपको रिजल्ट काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप देखो यहाँ पे तीन लाख इक्यासी हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख चालीस हज़ार है, लेकिन आप ना ही फ़ैन यूज़ करते हो ना ही कूलर वगैरह, तो आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा नॉर्मली वार्म होता है। और वैसे में जब आप रन करोगे सी पी टोटल तो देख सकते हो यहाँ पे थर्टीन मिनट में कितना ज़्यादा बेकार यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलता है। और अगर आप गेम टर्बो का भी हेल्प लेते हो ना तो भी कोई खास इंप्रूवमेंट आपको देखने को नहीं मिलता, क्योंकि गर्मी ही इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, मैनुअली कंट्रोल नहीं करते हो अपने हीटिंग को फ़ोन का, चाहे वो कूलर से करो, एसी से करो, फ़ैन से करो, तो आपको टोटल देखने को मिलेगा, चाहे कोई सा भी फ़ोन क्यों ना हो। तो इस चीज़ का ध्यान जरूर रखना। तो हीटिंग कंट्रोल करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे हमारा जो गीकबेंच है वो काफ़ी ज़्यादा सही रहता है। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे फुल नाइट में जो कि टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है नाइन आवर्स एट मिनट में, तो ये मैं कहूँगा कि काफ़ी सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैमरा वगैरह हमारा काम करता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। और यहाँ पे गैलरी Features की बात करें तो नॉर्मल से Features आपको देखने को मिल जाते हैं, कुछ खास एक्स्ट्रा नहीं है, बट आप चाहो तो गैलरी को मैनुअली अपडेट कर सकते हो। आपका डिवाइस सर्टिफाइड है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सेफ्टी नेट वगैरह आपका पास रहता है, तो बैंकिंग के ऐप यूज कर पाओगे, नो इशूज। फोटो स्टोरेज यहाँ पे अनलॉक नहीं मिलता है क्योंकि जो यू है वो ऑफिशियल टाइप थोड़ा ज़्यादा रहता है, तो नहीं यहाँ पे आपको जो एक्स्ट्रा है जो फोटो स्टोरेज मिलता है और ना ही एक्स्ट्रा आपको जो गेमिंग सेटिंग मिलती है। और बूट लोडर अनलॉक का जो आपको मोड में सूफ मिलता है वो यहाँ पे भी नहीं मिलता है, क्योंकि काफ़ी हद तक ऑफिशियल टाइप का जो बिहेव करता है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। तो ये एक सिंपल सा है जो अपडेट मिलता है जिसका रेगुलर अपडेट आते रहते हैं, तो आप इसे यूज़ करना चाहते हो तो इंस्टॉल कर सकते हो। इसके इंस्टॉल करने के दो तरीके हैं, पहला आप चाहो तो अपने ऑरेंज फॉक्स से फ्लैश फॉर्मेट एंड रिबूट कर सकते हो, या दूसरा इसे अनजिप करके बैट फाइल को रन करके इंस्टॉल कर पाओगे। रही बात कैसे इंस्टॉल करना है, तो मैं एंड में एक इंस्टॉलेशन वीडियो ऐड कर दूंगा जिसे आप फॉलो अप करके इसे आप अपने फ़ोन के अंदर ईजिली जो डाल पाओगे। बस आज के लिए इतना ही सा था, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और आप चाहते हो कि ये विजेट्स वगैरह यूज़ कर पाओ तो मैंने काफ़ी टाइम पहले वीडियो दिया है कि विजेट्स कैसे यूज़ करना है, तो उसे देख के आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। So thanks for watching, bye. Hybrid ROM को फ्लैश करने के दो तरीके होते हैं, या तो टी डॉलर पी मेथड या फिर पीसी मेथड। तो यहाँ पे पहले टी डॉलर पी देखेंगे फिर पीसी। सबसे पहले फ़ोन को ऑफ करना है, पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। जो भी रिकमेंडेड रिकवरी रहेगा उसी का यूज़ करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो रोम है उसे ब्राउज करना है, सेलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। मे भी कुछ रोम में है जो परमिशन मांगता है कि आपको रूट करना है या नहीं, कर्नल फ्लैश करना है या नहीं, तो अगर आता है तो वॉल्यूम अप डाउन का और पावर बटन का यूज करते हुए आप अपना कमांड रन करवा सकते हो और फ्लैश करवा सकते हो, अदरवाइज सिंपली फ्लैश हो जाएगा। अगर फ्लैशिंग के टाइम में कोई भी एरर आता है तो आप सिंपल रिबूट टू रिकवरी करके रोम को रीफ्लैश करो, और ऐसे सिचुएशन में सम टाइम आपका जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स है वो रिप्लेस हो जाएगा किसी और रिकवरी के साथ, तो उसी रिकवरी का यूज करते हुए आप रोम को फिर से रिफ्लैश कर देना। ध्यान रखना कि आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश होना चाहिए, चाहे वो रिकमेंडेड रिकवरी हो या जो रिप्लेस हुआ है उसके हेल्प से हो।
जब कंप्लीट फ्लैश होता है तब एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और फाइनल फॉर्मेट कर देना। फॉर्मेट करने के बाद जैसे आप रिबूट करोगे कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। ये था हमारा टी डब्ल्यू आर पी मेथड। अब बात करते हैं पीसी मेथड की। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका हाइब्रिड रोम है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे भी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा। तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो इजीली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं। तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया, तब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू. तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मे भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।